हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Rajasthan Hamsafar Express ट्रेन के बारे में। इस ट्रेन का नंबर है double two nine eight six. यह ट्रेन दिल्ली सराय रोहिल्ला और उदयपुर सिटी के बीच चलती है। यह ट्रेन छः सौ अड़सठ किलोमीटर का डिस्टेंस 11 घंटे 45 मिनट में पूरा करती है। यह ट्रेन 57 किलोमीटर पर आवर की एवरेज स्पीड से चलती है। इस ट्रेन के लगभग आठ हॉल्ट हैं। इस ट्रेन को नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे ऑपरेट करता है। अब बात करेंगे इस ट्रेन के कोच के बारे में। तो इस ट्रेन में आपको एल एच बी श्रेणी के कोच मिल जाते हैं। इस ट्रेन में आपको थर्ड एसी और स्लीपर के कोच मिल जाते हैं। इस ट्रेन में आपको pantry car, onboard catering और ई केटरिंग की सुविधा मिल जाती है और यह train W D P four diesel locomotive से चलती है। अब हम बात करेंगे इस ट्रेन की टाइमिंग के बारे में। यह ट्रेन दिल्ली सराय रोहिल्ला से शाम को चार बजकर पंद्रह मिनट पर चलती है उदयपुर सिटी के लिए। उसके बाद यह ट्रेन रेवाड़ी जंक्शन पहुंचती है शाम को पाँच बजकर पैंतीस मिनट पर और पाँच बजकर सैंतीस मिनट पर वहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर यह ट्रेन दो मिनट रुकती है। उसके बाद यह ट्रेन नारनौल पहुंचती है शाम को छः बजकर उन्नीस मिनट पर और छः बजकर इक्कीस मिनट पर वहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर ये ट्रेन दो मिनट रुकती है। उसके बाद यह ट्रेन रींगस जंक्शन पहुंचती है शाम को सात बजकर उनतीस मिनट पर और सात बजकर बत्तीस मिनट पर वहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर ये ट्रेन तीन मिनट रुकती है। उसके बाद यह ट्रेन फुलेरा जंक्शन पहुंचती है रात को आठ बजकर चौंतीस मिनट पर और आठ बजकर छत्तीस मिनट पर वहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर ये ट्रेन दो मिनट रुकती है। उसके बाद यह ट्रेन अजमेर जंक्शन पहुंचती है रात को दस बजकर पाँच मिनट पर और दस बजकर पंद्रह मिनट पर वहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर ये ट्रेन दस मिनट रुकती है। उसके बाद यह ट्रेन भीलवाड़ा पहुंचती है रात को ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर और ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर वहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर ये ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। उसके बाद यह ट्रेन चंदेरिया पहुंचती है रात को एक बजे और एक बजकर पाँच मिनट पर वहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर ये ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। उसके बाद यह ट्रेन मावली जंक्शन पहुंचती है रात को दो बजकर चौवन मिनट पर और दो बजकर छप्पन मिनट पर वहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर ये ट्रेन दो मिनट रुकती है। उसके बाद यह ट्रेन अपने आखिरी स्टेशन उदयपुर सिटी पहुंचती है सुबह को चार बजे और इस तरह यह ट्रेन अपना छः सौ अड़सठ किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर लेती है। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।